अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ चने की दाल के हलवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही मज़े का हलवा बनता है, ये टुकड़ी हलवा बना रही हूँ। आप इसे मिठाई भी कह सकते हैं। वीडियो आपने एंड तक देखनी है, ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। सबसे पहले चने की दाल मैंने ली है वन एंड हाफ़ कप, इसको अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। एक घंटे के लिए मैंने भिगो के रख दिया है। एक घंटे के बाद अब मैंने पतीले में पानी डाला है। जैसे ही पानी को उबाल आने लगा मैं इसके अंदर दाल डाल दी है और इसको इतनी देर बॉयल करना है जब तक ये दाल गल जाए और इसके अंदर नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना। ये दाल गल चुकी है, मैंने एक स्टेनर में डाल के इसका पानी निकाल दिया है और एक बाउल में डाल दिया है। अब दाल को ठंडा करके फिर इसको वो पीसना है। ये इतनी सही आप देख सकते हैं गली हुई है और ठंडा करके करना है ताकि वो दानेदार सा इसका वो चाहिए। ये चॉपर में ही सही वो पिसेगी। सारी इस तरह करके चॉप कर लेना इसको। ये बहुत ही मज़े का हलवा बनता है, आप इसको बना के इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। अच्छी तरह पीस लेना है, ये ठंडी दाल है और इसका वो दानेदार सा रहेगा। अब ये पिस चुकी है, ये मैं दिखाती हूँ आपको। ये आप देख सकते हैं पिस चुकी है और दानेदार सी। अब कढ़ाई के अंदर एक कप मैंने घी डाला है, आप देसी घी ले लें या दूसरा ले लें। और इसके अंदर सब्ज़ इलायची पाँच से छः लेके उसको अच्छी तरह कूट लिया और छिलके मैंने निकाल दिए हैं। और अगर आपके पास पाउडर है तो वो डाल लें। ये उसके अंदर वो दाल पिसी हुई डाल दी है। आंच को आपने तेज़ नहीं रखना, इसको हिलाते हुए भूनना है। इसकी बुनाई आपने अच्छे तरीके से करनी है। ये अच्छी तरह इसको 25 से 30 मिनट भून के फिर इसके अंदर दूसरी चीज़ें ऐड करूँगी ताकि ये दाल का कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। जैसे जैसे ये दाल भुनती जाएगी इसका वो घी जो है वो छोड़ती जाएगी। एक कप मैंने घी डाला है। अच्छी तरह इसको भून लेना है। ये बहुत ही मज़े का हलवा बनता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। मैं इसके अंदर ड्राई मिल्क पाउडर ऐड करूँगी और अगर आपने ड्राई मिल्क पाउडर ऐड नहीं करना तो आप जैसे दाल को बॉयल किया है वो फिर आप दूध में बॉयल करेंगी। दाल को भिगो के फिर दूध के अंदर बॉयल करें और वो दूध इसके अंदर ही खुश्क हो जाए। दो गिलास दूध डालें, दाल को भी गला लें और दूध उसके अंदर ही खुश्क कर लें। और या फिर आप पानी में बॉयल करें और ड्राई मिल्क पाउडर डाल लें। इस तरीके से आसानी से बन जाता है और बहुत ही मज़े का बनता है। ये आप देख सकते हैं वो घी भी उसने छोड़ दिया और अच्छी तरह मैं भून रही हूँ। अब इसके अंदर क्रश्ड कोकोनट जो है, कोकोनट का बरादा आधा कप ऐड कर रही हूँ। और अगर आपने ये डालना है तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें। इसका मज़े का फ्लेवर आता है और इसको आप थोड़ी देर मिक्स करके इसके अंदर ड्राई मिल्क पाउडर ऐड कर दूँगी। ये तरीका जो है ड्राई मिल्क पाउडर ऐड करने वाला, ये आसानी से और बहुत जल्दी बन जाता है इस तरीके से।
अब इसके अंदर ड्राई मिल्क पाउडर भी आधा कप ही मैंने डाला है। अब इसके साथ भी पाँच से सात मिनट और इसको भूनना है। और अगर आपने, मैं इसके अंदर शीरा बना के डालूँ, मैं टुकड़ियों में काट रही हूँ, आप वैसे भी इसको बना सकते हैं। फिर आप इसी स्टेज पे चीनी भी इसके अंदर ऐड कर लें। चीनी अपना पानी छोड़ेगी और इसको भूनते जाएं। जब पानी खुश्क हो जाए और अच्छी तरह फिर घी छोड़ दे तो आप उस तरीके से आप बाउल में निकाल लें। मैं इसके अंदर अलग से शीरा बना के डालूँगी, मैं टुकड़ियों में काट रही हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये थर्टी फाइव मिनट से फोर्टी मिनट ये अच्छी तरह ये भुन चुका है। अब इसके अंदर वो थोड़ा सा अगर आपने फूड कलर ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, अगर नहीं तो वो भी आप स्किप कर दें, वो उससे थोड़ा सा अच्छा कलर आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये भुन चुका है। आंच को आपने तेज़ नहीं रखना ताकि वो जले ना और अच्छी तरह भुन जाए। अब इसके अंदर थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर रही हूँ, येलो फूड कलर डाल के मैं चूल्हा बंद कर दूँगी और शीरा अलग से तैयार करूँगी। चूल्हा मैंने बंद कर दिया है और इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद हिलाते रहना ताकि वो कढ़ाई गर्म है वो लगे ना नीचे से। और शीरा बना रही हूँ। आधा कप पानी मैंने चूल्हे पे डाल के रखा है सॉस पैन के अंदर, उसके अंदर एक कप और वन फोर्थ कप मैंने चीनी डाली है। और इसको इतनी देर पकाना है कि थिक सा इसका शीरा बन जाए, वो जैसे एक तार का कहते हैं। या आप हाथ से देखें जब वो चिपकने लगे, और हाथ आप डायरेक्ट शीरे पे ना लगाएं, किसी बाउल में डाल के चेक करें। किसी बाउल में थोड़ा सा डाल के फिर आप वो हाथ पे इस तरह चेक करें। अभी थोड़ी देर और पकाऊंगी। ये शीरा बना के आपने डायरेक्ट उसके अंदर डाल देना है। अब इसको अच्छी तरह मैं मिक्स कर लूँगी। आप शीरे की लुक देख सकते हैं। अब इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स करूँगी। अगर आपको लगे कि ये लिक्विड है तो आप इसको चूल्हा ऑन करके इसको थोड़ी देर पका सकते हैं। मैं इसके अंदर मिक्स करके निकाल लूँगी। ये शीरा अच्छी तरह पका हुआ है। अगर आपने चीनी थोड़ी कम डालनी है तो आप एक कप तक भी डाल सकते हैं, और अगर आप सही मीठा खाते हैं तो थोड़ी सी आप वो ज़्यादा कर लें, वन फोर्थ कप और डाल लें। वन फोर्थ कप तीन टेबल स्पून बनती है। अब जिसके अंदर वो केक वगैरह बनाते हैं, मैंने बटर पेपर लगा लिया है मोल्ड के अंदर, ताकि मैं वो बर्फ़ी की तरह कटिंग करूँगी। स्क्वायर पैन में मैं डाल के इसको सारा इस तरह इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अच्छी तरह ठंडा करके फिर इसकी कटिंग करूँगी। अब इसको पिस्ते के साथ गार्निश कर रही हूँ। पिस्ते को मैंने स्लाइस में काट लिया है। नट्स आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, बादाम डाल लें, काजू डाल लें, पिस्ता जो भी आप डालना चाहते हैं। और स्पैचुले से थोड़ा इस तरह करके बराबर। अब इसको या तो आप रूम टेम्परेचर पे बाहर ही छोड़ दें तीन से चार घंटे के लिए, अच्छी तरह जम जाए, ठंडा हो जाए, या फिर अगर जल्दी है तो जैसे ही वो थोड़ा रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो फ्रिज में रख लें, फिर इसकी कटिंग अच्छी होगी। अब मैंने निकाल लिया, पहले साइडों से थोड़ा कट कर रही हूँ ताकि एक ही जैसे अंदर से वो निकलें और इसकी कटिंग कर लें। ये बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होगा, थोड़ी सॉफ्ट ही इस तरीके से, वो बर्फ़ी की तरह। अपनी मर्ज़ी से क्यूब्स आप छोटे करें या बड़े करें, इसको आप फ्रिज में रखें। हफ्ते दस दिन के लिए आप इसको फ्रिज में रख के खाएं, चाय के साथ या मेहमानों को सर्व करें या वैसे आप खाएं, नाश्ते में भी ये बहुत ही मज़े की लगती है। मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इतनी वो बर्फ़ी की तरह इसको किया है, इतनी रखी है। आप इसको इसी तरीके से बनाएं। पहले भी मैंने बहुत से हलवे की रेसिपी दी हुई है, मैं प्ले लिस्ट उसकी दे दूँगी आई बटन में। ब्रेड का हलवा, अंडे का हलवा, मैं अभी इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं अंदर से दानेदार सा। आप इसको बनाएं इसी तरीके से। मैंने बहुत से हलवे की बनाई है, वो आपने ज़रूर ट्राई करने हैं और बहुत ही आसान तरीके से मैंने वो बताए हुए हैं हलवे बनाने। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।